सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के आधार पर आप आर्मड फोर्स हैं और आप सशस्त्र बल हैं, आप पे किसी चीज़ को थोपा नहीं जा सकता। अब हाई कोर्ट के जजमेंट आने के बाद आठ वीक का टाइम सुप्रीम कोर्ट में सरकार लेके जा सकती है। आठ वीक का टाइम सरकार को दिया गया है, तो सुप्रीम कोर्ट में जाएगी आठ वीक के अंदर में। उसके बीच में बता दूँ कि ये तमाम चीज़ें जो हैं क्लियर हो चुका है, फिगर सबके नज़र में जा चुका है और माननीय प्रधानमंत्री जी के भी नज़र में इस चीज़ को, केस को लेकर है। जब भी कोई केस या कोई भी राष्ट्रीय स्तर का मुद्दा होता है, उसके तमाम हर पेपर भारत सरकार के उच्च पद पे कार्यरत लोगों के बीच में जाते हैं और उसके जो है स्टेनो होते हैं या जो व्यक्ति पर्सनल सलाहकार होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, उसको अंडरलाइन करते हैं। और ऐसे मामले जो है आदरणीय प्रधानमंत्री जी को भी इस चीज़ की नॉलेज है, ये मामला वित्त मंत्रालय को भी, वित्त मंत्री जी को भी नॉलेज है, आदरणीय गृह मंत्री जी को भी है। गृह मंत्री जी सरदार वल्लभ भाई पटेल के बाद इकलौते ऐसे गृह मंत्री हैं जिन्होंने धारा 370 हटाया, नक्सलवाद और माओवाद को जड़ से मिटाने का काम किया और बिहार से पूरे माओवाद सिस्टम को खत्म करने में परम आदरणीय अमित शाह जी का बहुत बड़ा योगदान है। क्योंकि अगर उन्होंने मोराल अप नहीं किया रहता तो आज पैरामिलिट्री फोर्स का इतना मोराल अप नहीं होता कि जहां धुआंधार इनकाउंटर कर रहे हैं, धुआंधार जो है नक्सलियों को मारने में उनका पूरा योगदान रह रहा है और नक्सलवाद खत्म करने के साथ सिविक एक्शन प्लान के तहत बॉर्डर एरिया में बहुत बेहतर काम कर रहे हैं। तो आप इस चीज़ को भुला दिमाग से स्पष्ट अपने रख लें और कर लें कि आप सुप्रीम कोर्ट का भी अगर सरकार एसएलपी लेके जाती है तो आपके पक्ष में ये कहीं भी मसला नहीं है और आपके बीच में बहुत जल्दी बेहतर कुछ देखने को मिल रहा है। तो इस चीज़ को बेहतर बनाने के लिए आप बने रहिए मेरे साथ। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि क्या सुप्रीम कोर्ट आपको ओल्ड पेंशन स्कीम पे मोहर लगाएगी या सरकार सुप्रीम कोर्ट लेके जाएगी एसएलपी को। ये दो चीज़ को लेकर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि बॉर्डर पर बैठा हुआ व्यक्ति हरदम ये सोचता है कि हमारे पास आपकी वीडियो आए। जय हिंद।